Sirsa की Raniaya seat से अपने बेटे धवल कांडा को उम्मीदवार घोषित कर दिया। इसको लेकर राज्य की भाजपा सरकार में बिजली मंत्री Ranjeet Chautala भड़क गए। उन्होंने अपने समर्थकों के साथ सीट की मांग की, जिसमें बीजेपी नेताओं को नहीं बुलाया गया। इस मीटिंग में Ranjeet Chautala ने कड़ी नाराजगी जाहिर की। Ranjeet Chautala ने Gopal Kanda को लेकर तीखी बयानबाजी की। Ranjeet Chautala ने कहा, Gopal Kanda का काम है एक सीट जीतो और फिर सीएम से सीएलयू करवाओ। इस बार ये सिरसा भी हारेंगे। Ranjeet Chautala ने चेतावनी दी कि अगर हलोपा भाजपा मिलकर चुनाव लड़ेंगे और Raniaya seat पर किसी और को उतारा गया तो वह अपना फैसला लेने के लिए मजबूर होंगे। Ranjeet Chautala की इस मीटिंग के बारे में जब सिरसा जिला भाजपा अध्यक्ष शीशपाल कंबोज से पूछा गया तो उन्होंने कहा, हमें Ranjeet Chautala के कार्यक्रम की कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने इस बैठक में सिर्फ अपने समर्थकों को बुलाया था। इस बीच चर्चा चली कि Ranjeet Chautala 22 अगस्त को पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की मौजूदगी में चंडीगढ़ में भाजपा छोड़कर कांग्रेस ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि Ranjeet Chautala ने कहा, मैं भाजपा में हूं और आगे भी भाजपा में ही रहूंगा। रानिया हलके से भाजपा के टिकट का फैसला हाईकमान करेगा। भाजपा ने हरियाणा लोकहित पार्टी के अध्यक्ष Gopal Kanda के सामने शर्त रखी है कि एक ही सीट देंगे, वो भी Gopal Kanda को छोड़कर उनके परिवार के एक सदस्य को।